हलो गाइस वेलकम बैक टू माइन वीडियो तो गाइस आध के वीडियो में हम करने जा रहे हैं हमारी कुछ गाड़ियों की आफ रोडिंग और वो गाड़ियां हमारे एक दम सामने खड़ी हैं आपको दिखा देते हैं पहले तो गाइस पहले तो हमारी XQV 700 और दूसरी हमारी Scorpio S10 और यह हमारी नई वारी टाटा सफारी और जल्दी से साइड से लुक दिखा देते हैं सारी गाड़ियों की और यह बैक से लुक और भाई यह रही XQV 700 साइड से तो गाइस अब जल्दी से ओफ रोडिंग सुरू करते हैं पर उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें औ जल्दी से बैठते हैं अपनी XQV 700 में अब भाई जल्दी से अब नीचे ले जलते हैं से आगे जाके हमें मोड़ना है अब यहीं से उतारते हैं आराम से और शुरू करते हैं अपनी XQV 700 की आफ रोडिंग और देखते हैं यह आफ रोडिंग कैसी कर पाएगी बाई यहां यह इन उसक्राइब दसक्राइब आ और भाई की चट्राइब देखते हैं पें ज़्कते हैं श्जेकिया के कहें लिए निकर बाई जाल लगपते हैं SP jkv 700 के पाने हिक्षाह्याजाग अभी थे कुपते हमार और यहां पर भी आराम से ब्सक्राइब ब्सक्राइब खाएफ चलो यहां तक तो पहुंच गई है अब जल्दी से वापस ले चलते हैं अपनी एक्ष्वी 700 को यही से मूरते हैं और यहां से चलो निकल जा और यहां से भी चलो निकल गई है अराम से ले चलते हैं और भाई एकदम अंदर तक गाड़ी के पानी आ गया था पर भाई गाड़ लकांगाव नहीं हुई है और यह निकल लिया अपनी एक्किव 700 और यहांसे भी निकल गई है कि और भाई सीधे निकल लिया और यह निकल गई है चलो ठीक, हमारी एक्किव 700 ने तो ओफ रोडनिंग को पूरा कर दिया है और बाइ जल्डी से उतरते हैं, चलते हैं दूसरी गाड़ी की तरफ दूसरी हमारी स्कॉर्पियो की एस्टेन भाई इससे देखते हैं यह कैसी ओफ रोडिंग कर पाएगी अब जल्दी से ले चलते हैं ह armies दिजिए उप सीथयो यही से आगे से में मोडन आए आपर उतारते हैं आराम से और शूरू करते हैं ऑफ रोडिंग आपनी अपनी और भाई यहांसे कीचर से चलो इकल् iz से निखल गई आप यहां से भी बस निकल या अराम से निकल गई यह यह आहांपर भी आरम से चड़ गई है अब सीदे ले चलते हैं ऐसे मट उपनि तक तो सही चल रहा एपनी स्कोर्प्यो अस टैंग और यहां तक चलो पहुंच गया है अब जल्दी से वापस ले चलते हैं यहीं से मोड़ते हैं ちゃुए थिरे थिरे अपनी स्कॉर्पियो स्टेन को ले जाते यहं और यह भाईumed यहांसे भी चलो आराम से निकल गई है अपनी स्कॉर्प्यो एस्टेन और यहां पर कीचर भी बहुत ज्यादा है बस थोड़ी दूर और है और हमारी स्कॉर्प्यो एस्टेन ने भी आफ्रोडिंग चेलेंज को पूरा कर दिया है अब जल्दी से साइड में लगाते हैं और उतरते हैं और चलते हैं नहीं दूस्री आड़ि की तरफ सर्फ और दूसरी गारी है हमारी टाटा की सफारी नहीं वाली बिएक है और देखते हैं यह कैसी अफ्रोडिंग कर पाएगी हम लिछ चलते हैं सीधे और आगे से यहीं से हमें आगे से मोड़ना है दीरे से आराम से उतारते हैं अब यहीं से सुरू करते हैं अपनी सफारी की आफ रोडिंग और यह भाई यहां पर निकालते हैं और यह चलो यहां से निकल गई है आराम से यह भाई यह क्या है मेरे को लग रहा है कोई पत्तर है यहां पर पिसल हो रही है गाड़ी और चलो यहां से निकल जाती है और यहां से निकल गई निकल गई चलो भाई यहां पर कितना खीचड़ एक तो पर चलो निकल गई अपनी सफारी और यहां से भी आराम से चड़ गई है और यहां पर भी चलो निकल गई है यहां और निकलते हैं चलो आराम से निकल गई है तो गाइस आप लोग यहां तक आए तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और अपनी सफारी यहां से भी आराम से चलो निकल गई है यहां तक तो पहुंच गई है अपनी टा और यहां पर आराम से निकालते हैं अपनी टाटा सफारी को यहां से भी आराम से चलो निकल गई है और यहां से चलो निकल गई अब चलते हैं सीधे और बस थोड़ी दूर ओर है और हमारी टाटा सफारी ने भी ओफ रोड़िंग चैलेंज को पूरा कड़ दिया है और बस थोड़ी दूर ओर है और ये भाई का चलो निकल गई तो गाइस हमारी तीनों गाड़ियों ने ओफ रोड़िंग को पूरा कर दिया है हमारी टाटा सफारी ने भी और स्कॉर्प्यू एस टैन ने भी और एक्स्यूवी 700 ने तीनों ने ओफ रोड़िंग को पूरा किया है और गाइस आप लोग को इन तीनों गाड़ियों में से कौ कमेंट में जाके बताइए थैंक यू फॉर वाचिंग माई वीडियो